नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे daily current affairs में 15th July 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau and Delhi police and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। आज के नेशनल अफेयर्स में पहली खबर है ISRO यानी Indian Space Research Organisation test engine for Gaganyaan programme. दोस्तों ISRO ने किया Gaganyaan प्रोग्राम के लिए इंजन का परीक्षण। The Indian Space Research Organisation conducted its third long duration successful thermal test of a liquid propellant engine, इसका नाम Vikas, for its Gaganyaan programme. यानी प्रणोदक इंजन विकास का तीसरा लंबी अवधि का सफल थर्मल परीक्षण किया गया। तो Gaganyaan is the country's first manned mission to be sent into space, यानी Gaganyaan अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला देश का पहला मानव युक्त मिशन है। इस भारत के यानी ISRO की योजना है, इसे भेजना है, तो इसीलिए इसके लिए टेस्टिंग चल रही है। The test was conducted for the L one one zero liquid stage of the G S L V M K three vehicle as part of the engine qualification requirement for the Gaganyaan program. The engine was launched for 240 seconds at the test center at ISRO Propulsion Complex, Mahendragiri in Tamil Nadu. दोस्तों याद रखना, महेंद्रगिरी तमिलनाडु में भी है और उड़ीसा के गंजम डिस्ट्रिक्ट में भी महेंद्रगिरी चोटी है। It is second highest peak of Eastern Ghat and Mahendragiri is also a hill in situated in Tamil Nadu, याद रखेंगे। और यहाँ पर लिक्विड प्रपोल्शन सेंटर भी है, यहाँ पर सैटेलाइट की मरम्मत वगैरह भी की जाती है। तो इस तरह से the objective of the Gaganyaan programme is to demonstrate the capability of an Indian launch vehicle to send humans to low earth orbit and bring them back to earth. तो इस तरह से जो यूनियन स्पेस मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह, उन्होंने फरवरी में ही कहा था कि यह पहला मानव रहित मिशन दिसंबर 2021 में जो है और दूसरा मानव रहित मिशन 2022-23 में, और इसके बाद मानव सहित अंतरिक्ष यान की योजना है। और ISRO के बारे में पता ही है, इसका विक्रम साराभाई ने इसकी स्थापना की थी इन 1969। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसके डायरेक्टर हैं के सिवन। अब बढ़ते हैं दोस्तों NTPC, National Thermal Power Corporation.
To set up India's largest solar park in Rann of Kutch, Gujarat. यह बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। NTPC Renewable Energy Limited, a 100% subsidiary of NTPC, has received approval from the Ministry of Renewable Energy. यानी किसके द्वारा अप्रूवल मिला? मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी, यानी नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा। और कहां बनाने के लिए? तो वह जो एनर्जी पार्क बनेगा Khavda in Rann of Kutch. तो यह भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क होगा। 4750 मेगावाट इसकी क्षमता होगी। तो ये भी पॉइंट ध्यान रखेंगे। The ministry has given this approval to NTPC Renewable Energy Limited NTPC REL under mode 8, यानी ultra mega renewable energy power park. तो यह जो है अभी कुछ दिन पहले इसकी घोषणा की गई है, यह भी पॉइंट याद रखेंगे। और एनटीपीसी आरईएल का जो प्लान है to generate green hydrogen on commercial scale from this park, तो यह पॉइंट याद रखेंगे। और Gujarat के बारे में ऐसा कहा जाता है कि वर्तमान में Gujarat की जो उच्चतम बिजली जरूरत है वो 18,000 मेगावाट है, जबकि थ्री यानी 30,500 megawatt power generation capacity installed by the state and 11,264 megawatt is renewable energy. यानी Gujarat राज्य 30,000 से अधिक मेगावाट बिजली की उत्पादन क्षमता में 11,264 मेगावाट क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी है, जिसमें इसमें आपको ये मतलब सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी ये सब शामिल हैं। ये भी पॉइंट ध्यान रखेंगे। और पिछले 12 सालों में 10 गुना बढ़ोतरी किया है किसने, Gujarat ने। इसी तरह से एनटीपीसी लिमिटेड का जो गोल है उसको जो है 2032 तक 60 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता का निर्माण करना है। तो ये सारे फैक्ट हैं, इन्हें ध्यान रखेंगे। और इसके अतिरिक्त एनटीपीसी 18 गीगावाट निर्माणाधीन भी है और 66 गीगावाट की स्थापित क्षमता है। तो इस तरह से यह पॉइंट अभी कुछ दिन पहले आंध्र प्रदेश के सिम्हाद्री ताप विद्युत संयंत्र के जलाशय पर भारत का सबसे बड़ा 10 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर भी चालू किया है। इसी तरह से तेलंगाना में, तो ये सारे फैक्ट हैं, इन्हें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। UAE, United Arab Emirates opens the first embassy in Tel Aviv, Israel. यानी यूनाइटेड अरब अमीरात ने Israel के Tel Aviv में खोला अपना दूतावास। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण, चूंकि गल्फ कंट्रियों में से पहला ऐसा देश है जिसने Israel में अपना दूतावास खोला है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से।
इसे भी ध्यान रखेंगे। और एक महीने पहले ही Israel ने यूनाइटेड अरब अमीरात में अपना दूतावास खोला था। इस तरह से दोनों के संबंधों में यह मील का पत्थर साबित होगा। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने काफी मशक्कत की थी गल्फ देशों को Israel के नजदीक लाने में। इसी तरह से अफ्रीकन कंट्री सूडान और मोरक्को के साथ संबंध को भी अच्छे से बनाने का प्रयास किया था डोनाल्ड ट्रंप ने। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Jaishankar unveils statue of Mahatma Gandhi in Georgia, यानी हमारे देश के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर ने जॉर्जिया के एक प्रसिद्ध पार्क में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया है। तो ये सीधे प्रश्न आ जाएगा कि अभी हाल ही में हमारे देश के विदेश मंत्री ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया, तो यह जो है इसे पॉइंट को भी ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा जॉर्जिया के बारे में जान लीजिए। तो यह काकेसस माउंटेन है, रूस ऊपर है। यह रूस संयुक्त जो रोवियत सोवियत संघ हुआ करता था उसका यह पार्ट था, ये भी ध्यान रखेंगे। इधर अजरबैजान को टच कर रहा है, आर्मेनिया को टच कर रहा है, इधर भी अजरबैजान को, ये टर्की को, और इधर ब्लैक सी। तो इस तरह से कह सकते हो कि यह यूरोप और एशिया के बीच जो है स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट कंट्री माना जाता है। तो यहाँ पर इसके बारे में हमने पॉइंट दिए हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में increasing danger of toxic mercury in the world, यानी दुनिया में बढ़ रहा है विषैले पारे का खतरा। A new study has said that the risk of toxic mercury is increasing worldwide, which is fatal to human as well as wildlife and aquatic life. यानी मानव को लिए खतरा तो है ही, इसके साथ साथ वन्य जीवों और जलीय जीवों के लिए भी यह घातक सिद्ध हो रहा है। तो यह अभी नए अध्ययन में पता चला है और इस तरह से this study reveals a worrying situation for humans, wildlife and aquatic life as mercury stored in forest eventually reaches the ocean through river and lakes. तो यानी यह जंगल के माध्यम से सागर, नदियों और झीलों के माध्यम से महासागरों पहुंच रहा है। इस तरह से महासागरों के भी इकोसिस्टम को यह इम्बैलेंस कर देगा। उसमें मछलियों को पूरी तरह से प्रभाव, यानी एक्वेटिक एनिमल्स को पूरी तरह से यह अपना प्रभाव छोड़ेगा। जीव जंतुओं, पक्षियों, स्तनधारियों, मनुष्यों, सब के लिए यह खतरा है। तो hundreds of ton of mercury are release into the atmosphere every year from coal burning at power plant, gold mining and other industrial processes, and this pollutant is then spread around the world through the air. तो इस तरह से यह हवा के जरिए पूरी दुनिया में यह फैल रहा है। तो long term exposure to mercury और consumption of food containing high level of the containment affect fertility, प्रजनन क्षमता प्रभावित होगी, इम्यून सिस्टम खत्म हो जाएगा and can lead to nervous and cardiovascular problem. तो इस तरह से हार्ट जैसी डिजीज होने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। तो फॉरेस्ट Constitute the world's most abundant, productive and widespread ecosystem. तो यह जो जंगल दुनिया के सबसे प्रचुर उत्पादक और व्यापक पारिस्थितिकी तंत्र का गठन करते हैं, वही अब सुरक्षित नहीं रह रहा है। तो this is the first study of its kind to provide a complete picture of how mercury in the atmosphere accumulate in the world forest. तो कैसे यह जमा हो रहा है? तो यह trees take in gaseous mercury from the atmosphere through their leaves and as trees shed their leaves, यानी जब पत्तियां गिरती हैं और वह मूल रूप से वायुमंडलीय पारे को पारिस्थितिकी तंत्र में स्थानांतरित कर दे रही हैं, तो इस वजह से ऐसा हो रहा है। तो यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट स्कीम में, हम बात करेंगे prime minister street vendor self reliant fund, जिसे प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना या इसे पीएम स्वनिधि योजना भी कहा जाता है। इसे जो है कोरोना काल में जो रेड़ी पटरी पर लगाने वाले जो छोटे-छोटे विक्रेता थे उनको बड़ी समस्या हुई। तो ऐसे में हमारे देश के प्रधानमंत्री ने 2 जुलाई 2020 को इस योजना को लॉन्च किया, जो रेहड़ी पटरी पर लगाने वाले लोगों को लोन मुहैया कराएगी पीएम स्वनिधि योजना के तहत। तो इस तरह से इस पे ब्याज दर भी बहुत कम होगी, इसके लिए कोई गारंटर की जरूरत नहीं पड़ेगी। पीएम स्वनिधि योजना के तहत टेन थाउजेंड रुपए तक का लोन मिल सकेगा, जिससे लोग अपनी जीवन याचिका और लोग खुद आत्मनिर्भर हो सकेंगे। सरकार ने इसके लिए फाइव थाउजेंड करोड़ रुपए की राशि रखी है। अब बढ़ते हैं दोस्तों various national international personality news में। Piyush Goyal appointed leader of house in Rajya Sabha. एक तरह से कह सकते हैं कि पीयूष गोयल का कद अब बढ़ गया है। इस पद पर अरुण जेटली, जसवंत सिंह जैसे नेताओं को भी रखा जा चुका है। तो उनको अब यह थावरचंद गहलोत की जगह लेंगे, जिन्हें कर्नाटक का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। और केंद्रीय मंत्री हैं पीयूष गोयल, इनको राज्यसभा में नेता सदन चुना गया है। और जैसा कि मानसून सत्र शुरू हो गया है तो यह इनकी पूरी जिम्मेदारी होगी कि सभी, चूंकि कोरोना काल में बहुत सारी समस्याएं हुई तो विपक्ष इन्हें घेरने का प्रयास करेगा। ऐसे में यह राज्यसभा में सदन के नेता के नाते इन सारी समस्याओं को दूर करने का प्रयास करेंगे। अभी इनके पास वाणिज्य, उद्योग, खाद्य उपभोक्ता मामलों, कपड़ा समेत विभिन्न मंत्रालयों का प्रभार भी है। और राज्यसभा में विपक्ष का नेता भी होता है। हालांकि 1969 तक विपक्ष होता ही नहीं था, क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस पार्टी हुआ करती थी तो उस समय तक। लेकिन 69 के बाद से जब अन्य दलों का उद्भव होने लगा तब विपक्ष का नेता, विपक्ष का नेता की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है और वह भी जो है सारी बातों को रखता है, जो भी समस्याएं हैं उसको जो भी रूलिंग पार्टी है उसके सामने रखता है। तो इस तरह से apart from the chairman and deputy speaker, उसके बाद सदन के नेता भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इस तरह से विपक्ष, और जनरली यह प्रधानमंत्री भी हो सकता है, उसका कोई भी सीनियर मेंबर भी सदस्य हो सकता है जिसका नाम निर्दिष्ट किया जाए। तो यह पॉइंट याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं बुक्स एंड अवार्ड्स में। Justin Narayan the winner of the Master Chef Australia 13, यानी मास्टर शेफ ऑस्ट्रेलिया 13 के विजेता हैं जस्टिन नारायण और यह भारतीय मूल के हैं। इसमें इनको 1.86 करोड़ रुपया इन्होंने जीता है, यानी 2.5 लाख डॉलर की यह राशि इन्होंने जीती है। और इसमें जो है यहाँ पर तीन लोगों का फोटो दिख रहा है ना, पीट जो है कैंपबेल साहब, यह पहले रनर अप थे। दूसरी जो है किश्वर चौधरी, यह बांग्लादेशी मूल की हैं, ये भारतीय मूल के हैं। तो इस तरह से तीसरे स्थान पे रही हैं, ये भी पॉइंट याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं banking and finance related news में। Indian Railways first airport like station at Gandhinagar. दोस्तों यहाँ 5 सितारा होटल की सुविधा मुहैया कराई जाएगी जिसका उद्घाटन कल हमारे देश के प्रधानमंत्री करेंगे। तो the capital of Gujarat Gandhinagar will have the country's first airport like railway station on top of which a 5 star hotel has been also been built. तो यहाँ पर यहाँ पर पहली बार ऐसा रेलवे स्टेशन पे किया जा रहा है और इसमें 2200 यात्रियों की क्षमता वाला है यह है और यह देश का पहला अपग्रेड रेलवे स्टेशन है। देश में इस तरह के 125 स्टेशंस को अपग्रेड किया जाएगा जिसके लिए 50,000 करोड़ रुपए खर्च होंगे। यह भी पॉइंट याद रखिएगा। इस स्टेशन पर रेलोपोलिस नाम से कारोबारी हब विकसित किए जाएंगे, जैसे मेट्रोपोलिस, मेगालोपोलिस, उस तरह से रेलोपोलिस बनाया जा रहा है। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। England women's cricket team also won the T twenty series after the ODI series by defeating India. इस तरह से भारतीय महिला क्रिकेट टीम इंग्लैंड में 7 मैचों में वह सीधे सीधे कह सकते हैं टेस्ट मैच में ड्रॉ हुआ, वनडे सीरीज हार गई और इसी तरह से जो है टी ट्वेंटी सीरीज भी 2-1 से हार गई, वनडे में भी 2-1 से हराया था इंग्लिश टीम ने। तो यह भी पॉइंट याद रखेंगे। इंग्लैंड की कप्तान हीथर नाइट और भारतीय टीम की कप्तान हरमनप्रीत, हरमनप्रीत कौर हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों power lifter Jaideep and Khatun qualify for Tokyo Paralympic. दोस्तों जैसे ओलंपिक शुरू हो रहा है उसके जस्ट बाद ही पैरालंपिक गेम भी शुरू हो जाते हैं। तो भारत की तरफ से जयदीप कुमार और शकीना खातून ने टोक्यो पैरालंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई कर लिया है। खातून ने 2014 के राष्ट्रमंडल खेलों में ब्रॉन्ज मेडल एंड 2018 एशियाई पैरा खेलों में यह सिल्वर मेडल जीती थी। तो इस तरह से याद रखना कि सकुना, सकीना खातून देश की पहली पावर लिफ्टर हैं जो पैरालंपिक में जा रही हैं और यह पैरालंपिक गेम 24 अगस्त से 5 सितंबर के बीच ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज में। आज, आज जो है वर्ल्ड यूथ स्किल डे है 15th जुलाई। आज के दिन विश्व युवा कौशल दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इसे 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसके और भी किसकी पहल पर, श्रीलंका की पहल पर इस युवा कौशल दिवस मनाने की घोषणा घोषित किया था और 2015 से युवा कौशल दिवस मनाया जा रहा है। और इस बार का जो थीम है, महामारी के बाद युवा कौशल की पुनर्कल्पना। तो यह ध्यान रखेंगे, चूंकि युवा ही देश का भविष्य है, आने वाले दिनों में देश के निर्माण में उनका बहुत बड़ा योगदान होगा। यही कारण है कि विश्व युवा कौशल दिवस चूंकि इस कोरोना नामक महामारी की वजह से पूरी तरह से सब बंद पड़ा है, तो ऐसे में फिर से remaining youth skill post pandemic, इसीलिए इस बार का विषय रखा गया है। अब बढ़ते हैं let us talk about some important fact में। कल हम लोगों ने गुलाम वंश की चर्चा की थी, 1290 तक चला था और 1290 में ही जलालुद्दीन खिलजी ने किसकी हत्या कर, क्यूमर्स की हत्या कर, कैकुबाद ने जलालुद्दीन खिलजी को रखा। फिर उसके बाद उसके बेटे क्यूमर्स की हत्या कर खिलजी वंश की स्थापना 1290 में कर दी और 1320 तक यह वंश रहा। और इस तरह से इसके बारे में कहा जाता है कि सबसे कम समय तक चलने वाला यह वंश था, लेकिन यह ऐसा वंश है कि दक्षिण भारत तक इसने अपना जो है अधिकार आधिपत्य जमाया था। इसमें जो मेन एग्जाम में आपसे जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक खिलजी, यही तीन महत्वपूर्ण हैं, इनके बारे में जानिएगा। उसके बाद चौथे थे मात्र अप्रैल से सितंबर के बीच में थे, 1320 में ही आए और फिर जो है गाजी मलिक के नेतृत्व में खुसरो शाह को मरवा दिया गया और तुगलक वंश की स्थापना कर दी गई। इसके बाद का भी बहुत इंटरेस्टिंग आने वाला है। तो इसमें हम सबसे पहले जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की चर्चा करेंगे। तो यह जो है कैकुबाद ने इनको बुलाया था, फिर उसके बाद उन्होंने 1290 में क्यूमर्स को सुल्तान घोषित कर दिया कैकुबाद का, फिर कैकुबाद की हत्या कर जलालुद्दीन खिलजी वंश की स्थापना कर दिया। और जलालुद्दीन खिलजी शासक बनने से पहले आरिजे मोमालिक, इसका मतलब क्या होता है, सैन्य विभाग का प्रमुख था। और इस तरह से उसने 70 वर्ष की आयु में कैकुबाद द्वारा निर्मित किलोखरी महल में अपना राज्याभिषेक कराया था और किले किलोखरी की ही को ही राजधानी भी बनाया था। और किलोखरी महल को किसने बनवाया था, कैकुबाद ने बनवाया था। कैकुबाद कौन था, बलबन का बेटा था, ये भी बात याद रखेंगे। और इस तरह से जलालुद्दीन खिलजी की हत्या 1296 में कड़ा मानिकपुर, जो इलाहाबाद इसमें प्रयागराज कहते हैं, उसकी हत्या उसी के भतीजे और दामाद भी था अलाउद्दीन खिलजी ने कर दिया। तो यह भी पॉइंट याद रखेंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट अगर बात की जाए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो यह है अलाउद्दीन खिलजी। इसे अली गुरसास्प भी कहा जाता था और 22 अक्टूबर 1296 यानी 1296 को दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बना और यह दिल्ली सल्तनत के खिलजी वंश का दूसरा शासक था। अलाउद्दीन खिलजी का राज्यारोहण दिल्ली में स्थित बलबन के लाल महल में हुआ था। ये अपने आप को सिकंदर सानी की उपाधि धारण की थी। यह जो है चूंकि लगभग सारे युद्ध जीतता था और इसने अपने को यौमिन अल खलीफा तथा नासिर अल उल मोमिनी जैसी उपाधियां भी धारण की थी। इसने बहुत सारे चेंजेस किए। यह भारत का पहला मुस्लिम सुल्तान था। यहाँ इसने मतलब खासकर दक्षिण भारत पर जीत हासिल करने वाला यह भारत का पहला मुस्लिम सुल्तान था। और यहाँ पर इसने मस्जिद का भी निर्माण कराया और खासकर हिंदुओं और इस पे जो है काफ़ी कर वगैरह भी लगा दिया था। बाजार नियंत्रण प्रणाली, कृषि का डेवलपमेंट, हाँ, दाग और चेहरा प्रथा, दंड का भी बहुत कठोर दंड देता था। तो इस तरह से, और हाँ, एक एक बात थी कि जिसकी क्वालिटी होती थी उसी को यह चुन करके भेजता था। सेनाओं में ऐसा नहीं था, यह जो है कि अपने ही आदमियों को जो भी रहता था उसको रखता था। इसका मेन जो सिपह सालार था मलिक कफूर, जो कि हिंदू जो है हिंजड़ा था। तो ये इस तरह से यह इसके प्रगति में उसका बहुत बड़ा योगदान था। तो उसने उसके ऊपर जो है टैक्स लगाए हिंदुओं के ऊपर बहुत सारा। और अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु जलोदर रोग हो गया था, पेट का रोग, लास्ट में इसको जो है लेप्रोसी भी हो गया था। तेरह तेरह सौ सोलह में इसकी मृत्यु हो गई और इसका जो कब्र है वहीं कुतुब मीनार के ही परिसर में ही इसकी कब्र बनाई गई है। अब इसमें कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी की बात करते हैं तो खिलजी खिलजी अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु के बाद मलिक कफूर ने एक वसीयतनामा पेश किया और अलाउद्दीन के पुत्रों के स्थान पर खिज्र खां के नाबालिग पुत्र शिहाबुद्दीन उमर को बनाया, लेकिन बाद में उसको मरवा दिया किसने? यही मुबारक खिलजी ने, और मालिक कफूर की भी हत्या कर दी गई। मुबारक खिलजी को सुल्तान बनाया गया और मुबारक खिलजी भी बहुत ही साइको टाइप का था। वह जो है कभी-कभी महल में बिना वस्त्र के चला आता था, तो इस तरह की जो है कृत्य करता था। तो वह अपने आप को खलीफा घोषित करने वाला एकमात्र शासक था और 1320 में उसकी हत्या कर दी गई और स्वयं दिल्ली की गद्दी को हथिया लिया किसने? नसरुद्दीन खुसरो खान ने। और फिर जो है अप्रैल में यह खत्म हुआ था, सितंबर तक चला था, उसके बाद खिलजी वंश समाप्त हो जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं अभिषेक यादव, रोली सरोज, ताइम मीना, साई तेजा डुग्गी, जीएस प्रजापति, मधु आशुतोष, संजय नेगी, विवेक यादव, अंकिता राठौर, मोहम्मद शहनवाज अख्तर, ज्योति गर्ग, अनीता रानवा, स्वप्निका सिंह, पृथ्वी, पूर्णिमा जायसवाल, डीएस अजय कुमार, वैष्णवी दुसारिया, विनोद जायसवाल, प्रतीक गंडोत्रा और एंजेला। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। कई लोगों ने प्रश्न भी पूछा है, जैसे कि एंजेलिना ने पूछा है blood and iron policy, लौह एवं रक्त की नीति पूछा है। ज्योति गर्ग ने भी प्रश्न पूछा है।
पूर्णिमा जायसवाल ने भी पूछा है कि व्हाट इज बैस्टिल। तो बैस्टिल जो है याद रखिएगा कि यह एक किला था, प्राचीन किला, इसी को ध्वस्त कर दिया गया और उसी दिन से फ्रांस स्वतंत्र हो गया और स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाता है। फिर ज्योति जी ने पूछा है कि कम तापमान में जीवित रह सकते हैं लेकिन तापमान बढ़ने से, तो याद रखेंगे चूंकि इनके बालों की वजह से एक तरह से यह कह सकते हैं याक जो होते हैं हिमालयी याक, ये तापमान, तापमान परिवर्तन के संकेतक के रूप में इन्हें जाना जाता है। जो ऊनी याक पहाड़ों पर तापमान में बदलाव के संकेतक होते हैं। इस ऊनी जानवर को अगर मतलब ज़्यादा तेज गर्मी होती है तो स्थितियां सहन करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इन पहाड़ों पर तापमान में वृद्धि याक को ऊपर जाने के लिए और मजबूत, मजबूर करती है, जो कि मौसम के उतार चढ़ाव को संकेत देते हैं। तो यह एकदम सही आपने कहा कि जैसे ही तापमान बढ़ता है इनकी जो प्रवृत्ति है ना ऊन की वजह से ही यह गर्मी को झेल नहीं पाते। तेरह डिग्री से ज़्यादा तापमान होता है तो स्थितियां इनकी खराब होने लगती हैं। इसीलिए सरकार ने बीमा जैसी व्यवस्था की बात की है। और लौह एवं रक्त की नीति थी, उसमें जो है बलबन इसके अंतर्गत विद्रोही व्यक्ति की हत्या कर उसकी स्त्री एवं बच्चों को दास यानी स्लेव बना लेता था। तो यही उसकी रक्त एवं लौह की नीति थी। केरलीय सामाजिक जो पुरस्कार है बहरीन केरली, तो यह केरल के मतलब कह सकते हैं मलयालम में प्रमुख योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। और खासकर केरल के लोग गल्फ कंट्रीज में बहुत सारे लोग रहते हैं, तो इस तरह से वहां से भी आए लोग खासकर और इस जो साहित्यिक विधा है इसको बचा के रखने वालों को ही यह पुरस्कार बनाया गया, इस पर पुरस्कार को दिया जाता है, यह ध्यान रखेंगी। अब बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न में, Which will be the first Indian manned space mission? कौन सा आसन्न भारतीय अंतरिक्ष मिशन पहला मानव युक्त होगा? Chandrayaan first, Kalpana, Gaganyaan, Pragyan. And next question है, in which state NTPC will set up India's largest solar park? Maharashtra, Gujarat, Rajasthan, Goa. And next question है, recently in which country did External Affairs Minister S Jaishankar unveil the statue of Mahatma Gandhi? Uzbekistan, Georgia, Armenia, Azerbaijan. And next question है, when was the Prime Minister Street Vendors Self Reliant Fund यानी पीएम स्वनिधि योजना कब लॉन्च की गई? 2018, 19, 20 या 21? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was recently elected as the leader of the house in the Rajya Sabha? Prakash Javadekar, Piyush Goyal, Rajnath Singh, Amit Shah. And next question है, to which country does the master chef Australia 13 winner Justin Narayan belong? किस मूल के हैं? इंडियन मूल के, बांग्लादेशी, श्रीलंकाई या पाकिस्तानी मूल के? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which city will get the country's first airport like railway station? Surat, Ahmedabad, Gandhinagar, Bhuj. And next question है, recently England's women's cricket team has won the T twenty series after the ODI series by defeating which country? किस देश को हराकर जीता है? Pakistan, South Africa, India and Australia. And next question है, when is the world youth skill day observe? 14 July, 15, 16 या 17? एंड लास्ट क्वेश्चन है, which ruler of Khilji dynasty is known as Sikandar Sani? Sikandar Sani किसे कहा जाता था? मुबारक खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी या शिहाबुद्दीन उमर? तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों।